हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं GyanXp। तो फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों से हम वीडियोस अपलोड नहीं कर रहे थे क्योंकि हमारी कुछ हेल्थ ठीक नहीं थी। अभी हम कंफर्ट फील कर रहे हैं तो आज से दोबारा से हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और आज हम इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं 7, 8, 9, 10 और 11 अक्टूबर के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। काफ़ी लोगों ने हमें क्वेश्चंस भेजे हैं, सभी के क्वेश्चंस आज हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं कर पाएंगे। सभी के क्वेश्चंस को हम अलग से किसी एक वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और आने वाले ट्रिपल सी एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलती है। तो I hope आप सब रेडी होंगे। उससे पहले देख लेते हैं इन क्वेश्चंस को किन किन लोगों ने हमें भेजा है। तो सबसे पहला नाम है अंजलि, राहुल, आर्यन, शिवानी, नीरज, राहुल, शिवेंद्र, देवकरण। इन सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। इन्होंने अपना इंपॉर्टेंट समय निकाल के आप लोगों की हेल्प करने के लिए हमें क्वेश्चंस भेजे और उम्मीद करते हैं इन क्वेश्चन से आप सभी को काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है टीसीपी आईपी मॉडल में कितनी लेयर्स होते हैं। ये क्वेश्चन काफी बार रिपीट हो चुका है, हालांकि यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। जैसे कि मैं कई कई बार अपनी वीडियोस में बता चुका हूँ, टीसीपी आईपी मॉडल में टोटल 4 लेयर्स होती हैं। अब यहाँ से इन लेयर्स के नाम भी पता होना चाहिए क्योंकि इनके नाम भी पूछे जा सकते हैं। तो एप्लीकेशन लेयर होती है, ट्रांसपोर्ट लेयर होती है, इंटरनेट लेयर होती है और नेटवर्क इंटरफेस लेयर होती है। तो यहाँ पे टीसीपी आईपी मॉडल में टोटल 4 लेयर्स होते हैं। इनके नाम भी आप याद कर लीजिए, जिस भी तरह से आप याद करना चाहें आप कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। किसी भी लेयर के बारे में पूछा जा सकता है, पूछा जा सकता है इनमें से कौन सी टीसीपी आईपी मॉडल की लेयर नहीं है। तो आप याद रखिए application layer, transport layer, internet layer और नेटवर्क इंटरफेस लेयर। तो ये टोटल 4 लेयर्स होती हैं टीसीपी आईपी मॉडल में। और हालांकि अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है टीसीपी आईपी मॉडल में कितनी लेयर्स होती हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 4। और अगला क्वेश्चन है पीओपी थ्री और आईएमएपी में कौन अधिक फायदेमंद है। तो आज हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, पीओपी थ्री और आईएमएपी में कौन सबसे अधिक फायदेमंद है। तो इसको भी आप समझ लीजिए क्योंकि यहां से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। अगर हम पीओपी थ्री और आईएमएपी की बात करें तो ये ऐसे प्रोटोकॉल्स होते हैं जिसका इस्तेमाल किया जाता है ईमेल को रिसीव करने के लिए। एसएमटीपी की बात करें तो एक ऐसा प्रोटोकॉल है जिसका इस्तेमाल किया जाता है मेल को सेंड करने के लिए। और मेल को रिसीव करने के लिए दो प्रोटोकॉल्स इस्तेमाल किए जाते हैं, पीओपी थ्री और आईएमएपी। अगर आपको पीओपी थ्री और आईएमएपी में डिफरेंस पता होगा कौन सा प्रोटोकॉल कहां पर किस टाइम पे ईमेल रिसीव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो आप इजीली इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे। ओके, तो इस बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसे पीओपी थ्री की बात करें तो एक ऐसा प्रोटोकॉल होता है, इसको ईमेल क्लाइंट के साथ में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि आउटलुक एक्सप्रेस। अगर हम अपने सिस्टम में आउटलुक एक्सप्रेस इंस्टॉल करते हैं तो उससे जो ईमेल रिसीव करने के लिए प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है वो होता है पीओपी थ्री।
और अगर आप किसी ब्राउजर के माध्यम से ईमेल अकाउंट्स को एक्सेस करते हैं, जैसे कि जी मेल या याहू मेल, तो वहाँ पे ईमेल को रिसीव करने के लिए प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है IMAP। तो अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है POP3 और IMAP में कौन अधिक फायदेमंद है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी IMAP। अब इसका एक रीजन है क्यों फायदेमंद है, ये भी आपको पता होना चाहिए। देखिए POP3 क्या होता है, ईमेल क्लाइंट के साथ इस्तेमाल किया जाता है। मीन्स अगर आपने किसी एक सिस्टम में अपना ईमेल क्लाइंट कॉन्फ़िगर करके रखा है तो आप हमेशा उसी सिस्टम पे अपने ईमेल्स को एक्सेस कर सकते हैं। जबकि IMAP आप कहीं से भी किसी भी सिस्टम पे जाके अपना ईमेल अकाउंट लॉगिन करके अपना ईमेल अकाउंट ओपन कर सकते हैं, मेल्स को रीड कर सकते हैं। तो ये एक बेनिफिट होता है IMAP का, जिसको आप मल्टीपल डिवाइस पे मल्टीपल लॉगिन के थ्रू अपने ईमेल अकाउंट को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे बाउंडेशन नहीं होता है कि आपको उसी मशीन को जाके ओपन करना है जहाँ पे आपने अपना ईमेल क्लाइंट इंस्टॉल करके रखा है। अगर आप मान लीजिए कहीं रिमोट लोकेशन पे हैं, आपके पास वो मशीन या लैपटॉप या डेस्कटॉप नहीं है, तो उस केस में आप अपना ईमेल अकाउंट एक्सेस नहीं कर पाएंगे। जबकि IMAP के केसेस में आप कहीं से भी किसी भी डिवाइस, जो भी कंफर्टेबल डिवाइस होगी जिस पे आप ईमेल अकाउंट ओपन कर सकते हैं, या ब्राउजर एक्सेस होता है तो वहाँ पे भी आप अपना ईमेल अकाउंट एक्सेस कर पाएंगे। तो ये बेनिफिट होता है IMAP का। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी IMAP। और इन सभी के फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं। तो IMAP का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। और अगला क्वेश्चन है लिब्रे ऑफिस राइटर में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की क्या है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इससे पहले भी अपने वीडियोस में कई कई बार मैंने बताया है, control plus shift plus O print preview की शॉर्टकट की होती है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है full form of MIME। ये क्वेश्चन पहले कई बार एग्जाम में आ चुका है। तो थोड़ी सी वॉइस प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि मुझे गले में थोड़ी सी अभी भी प्रॉब्लम है, क्योंकि पूरी तरह से अभी ठीक नहीं हुआ हूँ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मल्टीपर्पज इंटरनेट मेल एक्सटेंशंस, जिनका भी एग्जाम नवंबर या दिसंबर में होने वाला है। आप सभी के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस नवंबर और दिसंबर ट्रिपल एग्जाम में रिपीट होने वाले हैं। और अगला क्वेश्चन है इंटरनेट एक्सप्लोरर एक प्रसिद्ध ब्राउजर है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। जो आई या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर की बात करें तो ये विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में डिफॉल्ट इंस्टॉल आता है। तो डिफॉल्ट इंस्टॉल ब्राउजर होने की वजह से मैक्सिमम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। हालांकि समय देखा जाए तो धीरे धीरे पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, जो क्रोम ब्राउजर है उसको ज़्यादा लोग इस्तेमाल करना स्टार्ट कर चुके हैं अब भी, लेकिन इंटरनेट एक्सप्लोरर सबसे ज़्यादा पॉपुलर वेब ब्राउजर है, क्योंकि इसका रीज़न है कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल होता है और डिफ़ॉल्ट रूप से हमें मिलता है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। और अगला क्वेश्चन है ट्विस्टेड पेयर और कोएक्सियल केबल में डेटा स्थानांतरण मींस ट्रांसमिशन विद्युत प्रवाह के माध्यम से होता है।
तो बिल्कुल सही इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। ट्विस्टेड पेयर या कोएक्सियल केबल की बात करें तो इन दोनों केबल्स में जो डेटा होता है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के फॉर्म में ट्रेवल करता है, ट्रांसमिट होता है। यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा केबल है जिसमें डेटा लाइट के माध्यम से भेजा जाता है या प्रकाश के माध्यम से भेजा जाता है। तो अगर हम इस तरह के क्वेश्चन पूछा जाता है तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्टिकल फाइबर। जो ऑप्टिकल फाइबर केबल होती है इसमें जो डेटा होता है वो लाइट्स के फॉर्म में भेजा जाता है। मीन्स डेटा को भेजने के लिए वहां पे लाइट बीम का इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, ईमेल के विषय पंक्ति में विवरण दिया जाता है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ट्रू या फॉल्स? क्या ईमेल के सब्जेक्ट लाइन में विवरण दिया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। ईमेल का जो सब्जेक्ट लाइन होता है वहां पे ईमेल का सब्जेक्ट लिखा जाता है, जबकि विवरण की बात करें तो ईमेल का जो बॉडी सेक्शन होता है वहां पे विवरण दिया जाता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, ऑनलाइन चैटिंग के लिए इंस्टेंट मैसेजिंग का इस्तेमाल किया जाता है। तो इससे पहले आपको पता होना चाहिए इंस्टेंट मैसेजिंग होता क्या है। इंस्टेंट मैसेजिंग ऐसा एप्लीकेशन होता है जिसमें आप रियल टाइम पे चैटिंग कर सकते हैं, वॉइस कॉल कर सकते हैं या फिर वीडियो कॉल कर सकते हैं। जैसे कि टेलीग्राम, व्हाट्सएप या फिर इंस्टाग्राम, ये सभी क्या इंस्टेंट मैसेंजर है जहां पे रियल टाइम पे चैटिंग की जा सकती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। ऑनलाइन चैटिंग के लिए इंस्टेंट मैसेंजर का इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, आईआरसीटीसी टिकट बुकिंग ऐप का नाम क्या है? तो अगर आपने हमारे ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखे होंगे तो इस तरह के सभी क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, क्योंकि हम ऑनलाइन टेस्ट में उन्हीं क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो कि पहले ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आईआरसीटीसी रेल कनेक्ट, जो कि आईआरसीटीसी का एक ऐप है जहां से आप अपने टिकट्स को बुक कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, डिजी लॉकर को कब लॉन्च किया गया था? ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हो चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 2015 में डिजी लॉकर को लॉन्च किया गया था। और अगला क्वेश्चन है, स्क्रैच कार्ड एक क्यूआर कोड होता है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ट्रू या फॉल्स? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। स्क्रैच कार्ड एक ऐसा कार्ड होता है जहां पे कुछ कोड दिया रहता है, उसको आप स्क्रैच करते हैं, उसके अंदर कुछ कोड निकलता है जिसको आप कहीं पे अप्लाई करते हैं, किसी भी तरीके का ऑफर कोड होता है। अब जो क्यूआर कोड होता है वो स्कैन किया जाता है और ये कई अलग-अलग जगह पे हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि ऑनलाइन पेमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं या फिर प्रोडक्ट ट्रैकिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर कोरियर सर्विसेज में इस्तेमाल होता है या फिर कंपनीज में क्यूआर कोड का इस्तेमाल होता है। तो ये दोनों अलग-अलग चीजें होती हैं। मींस स्क्रैच कार्ड एक क्यूआर कोड नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। और अगला क्वेश्चन है, भारत में क्रेडिट कार्ड शुरू करने वाला पहला बैंक कौन सा है?
बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आप देखिए यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। जैसे यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया में सबसे पहले एटीएम किस बैंक ने इशू किया या जारी किया, तो एचएसबीसी बैंक ने सबसे पहले इंडिया में एटीएम मशीन लगाई थी। और यहाँ से एक और क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे पहला एटीएम इंडिया में किस ईयर में लॉन्च किया गया, तो 1987। याद कर लीजिए, यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। 1987 में सबसे पहला एटीएम लगा था, किसके द्वारा? एचएसबीसी बैंक ने सबसे पहला इंडिया में एटीएम सेटअप किया था। यहां से एक और क्वेश्चन बन सकता है कि इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत किस बैंक ने की। ये सभी क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि पहले पूछे जा चुके हैं। तो आईसीआईसीआई बैंक ने सबसे पहले इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत की थी। अब यहां से एक और क्वेश्चन बन सकता है कि जैसे कि म्यूचुअल फंड सबसे पहले किस बैंक ने स्टार्ट किया, तो एसबीआई बैंक ने सबसे पहले म्यूचुअल फंड की शुरुआत की थी। अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, Central Bank of India ने सबसे पहले भारत में क्रेडिट कार्ड जारी किया था। और अगला क्वेश्चन है फुल फॉर्म ऑफ भीम। तो भीम क्या है कि यूपीआई एप्लीकेशन है और भीम का फुल फॉर्म होता है भारत इंटरफेस फॉर मनी। और अगला क्वेश्चन है ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी में सिक्का का नाम, मींस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में सिक्के को किस नाम से जानते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रिप्टो टोकन। जो सिक्का होता है क्रिप्टो करेंसी में उसको बोलते हैं क्रिप्टो टोकन। तो इसको भी याद कर लीजिए, नया क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है फुल फॉर्म ऑफ एफडीएम। काफी ज्यादा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, अक्सर ये ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो एफडीएम क्या है? थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है और इसका फुल फॉर्म होता है फ्यूज डिपोजिशन मॉडलिंग। और अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर रिस्टार्ट करने की प्रक्रिया को रीबूट कहते हैं। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ट्रू या फॉल्स? कंप्यूटर रिस्टार्ट करने की प्रक्रिया को रीबूट कहते हैं। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। और अगला क्वेश्चन है एंटीवायरस किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर या फिर फर्मवेयर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। जो एंटीवायरस आते हैं वो सभी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आते हैं। और अगला क्वेश्चन है प्रिंटर की स्पीड को डॉट पर इंच में मापा जाता है। तो अगर हम प्रिंटर की स्पीड की बात करें तो इसको सीपीएम या फिर पीपीएम या फिर एलपीएम, इन तीनों में मापा जाता है। तो इन सभी के फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो सीपीएम का फुल फॉर्म होता है कैरेक्टर पर मिनट और पीपीएम का फुल फॉर्म होता है पेज पर मिनट। और इसी तरह से अगर हम एलपीएम की बात करें तो ये होता है लाइन पर मिनट।
तो यहाँ पे ये पूछा जा सकता है कि सीपीएम किस प्रकार के प्रिंटर की स्पीड होती है या पीपीएम किस प्रकार के प्रिंटर की स्पीड होती है या फिर एलपीएम किस प्रकार के प्रिंटर की स्पीड होती है। तो यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो अगर देखें सीपीएम की बात करें तो ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की स्पीड को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एलपीएम की बात करें तो ये लाइन प्रिंटर की स्पीड को मापने के लिए एलपीएम का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि अगर हम इंकजेट प्रिंटर या फिर थर्मल प्रिंटर या फिर लेजर प्रिंटर की बात करें तो इसकी स्पीड को पेज पर मिनट में मापा जाता है। तो I hope समझ में आ चुका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे प्रिंटर की जो क्वालिटी होती है उसको डॉट पर इंच डीपीआई में मापा जाता है। तो डीपीआई का फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो डीपीआई का फुल फॉर्म होता है डॉट पर इंच। और अगला क्वेश्चन है आईबीएम 650, आईबीएम 701 या फिर आईबीएम 702 किस पीढ़ी के कंप्यूटर हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फिर फोर्थ। तो इस क्वेश्चन में सिर्फ पूछा गया था आईबीएम 650 किस जनरेशन का कंप्यूटर है। यहाँ पे मैंने 701 और 702 अलग से ऐड कर दिया गया है क्योंकि इन दोनों के बारे में इसी तरह से इस क्वेश्चन को पूछा जा चुका है इससे पहले। तो ये सभी कंप्यूटर फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स हैं। तो याद कर लीजिए इन तीनों में से किसी का भी पूछा जा सकता है किस जनरेशन या किस पीढ़ी का कंप्यूटर है। तो ये तीनों कंप्यूटर फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स हैं। इससे पहले भी क्वेश्चन कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फर्स्ट जनरेशन। और अगला क्वेश्चन है मैक्स सूत्र मींस फॉर्मूला का उपयोग दूसरी सबसे बड़ी संख्या को खोजने के लिए किया जाता है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अगर आप सेकंड हाईएस्ट वैल्यू निकालना चाहते हैं तो क्या मैक्स फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं कैल्क या एक्सेल में? तो इसको हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल के साथ देख लेते हैं क्योंकि तभी आपको समझ में आएगा कि सेकंड हाईएस्ट वैल्यू एक्चुअली होती क्या और किस तरह से हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम ओपन करेंगे कैल्क। तो मैक्स जो फॉर्मूला होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए, लेकिन यहाँ पे पूछा गया है सेकंड हाईएस्ट वैल्यू को निकालने के लिए क्या मैक्स फॉर्मूले का इस्तेमाल किया जा सकता है? तो मैक्स फॉर्मूले का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। अगर आप मैक्सिमम वैल्यू इस्तेमाल निकालना चाहते हैं देन आप मैक्स फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सेकंड हाईएस्ट, थर्ड हाईएस्ट या फोर्थ हाईएस्ट या इसी तरीके से फिफ्थ हाईएस्ट निकालना चाहते हैं तो आप मैक्स फॉर्मूले का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो आप इसके लिए कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं? तो यहाँ पे हम कुछ वैल्यूज पहले इंसर्ट कर लेंगे, उसके बाद हम आपको बताएंगे। जैसे कि यहाँ पे मैंने टू पुट कर दिया, यहाँ पे सिक्स हमने डाल दिया और इस जगह पे हमने डाला वन और यहाँ पे एट, ये नंबर्स हो गए। अगर आप यहाँ पे हाईएस्ट की बात करें तो एट यहाँ पे हाईएस्ट हो जाएगा और सेकंड हाईएस्ट क्या है सिक्स। तो हमें सेकंड हाईएस्ट निकालना है और इस जगह पे हमें प्रिंट करना है, या फिर इस सेल में हम सेकंड हाईएस्ट चाहते हैं इस पर्टिकुलर रेंज का। तो हम क्या करेंगे, जहां पे भी हमें सेकंड हाईएस्ट वैल्यू चाहिए वहां पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद एक फंक्शन होता है हमारे पास लार्ज।
लार्ज फंक्शन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लार्ज टाइप किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे फंक्शन नेम आ चुका है, तो इंटर के हिट करेंगे और इसके बाद हमें यहाँ पे रेंज पुट करनी है, मीन्स यहाँ पे इसको हम ड्रैग कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे A one colon A four automatic type होके आ चुका है। और इसके बाद हमें यहाँ पे कॉमा लगाना है, जैसे A one colon A four के बाद कॉमा लगाएंगे। अगर हमें सेकंड हाईएस्ट वैल्यू चाहिए देन हम यहाँ पे टू टाइप कर देंगे, और अगर हमें थर्ड हाईएस्ट वैल्यू चाहिए देन हम यहाँ पे थ्री टाइप करेंगे। तो अभी हमें सेकंड हाईएस्ट वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे, इंटर की हिट करते हैं। तो अब आप देख सकते हैं सेकंड हाईएस्ट वैल्यू क्या है, सिक्स आ चुका है यहाँ पे रिजल्ट में। अगर हमें थर्ड हाईएस्ट वैल्यू चाहिए तो थर्ड आपको इसमें से कौन सा दिख रहा है, थर्ड हाईएस्ट है टू। तो अगर हमें थर्ड हाईएस्ट चाहिए देन हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉमा के बाद जो हमने टू लिखा है वहां पे क्या करेंगे, थ्री पुट कर देंगे। तो अब हमें थर्ड हाईएस्ट वैल्यू मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है टू। तो आई होप समझ में आ चुका होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। मैक्स फॉर्मूले का उपयोग करके आप दूसरी सबसे बड़ी संख्या को खोजने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसके लिए कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, लार्ज। और अगला क्वेश्चन है, दो लैन खंड मीन सेगमेंट किसके द्वारा जुड़े होते हैं? तो यहां से भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन है रिपीटर, हब, स्विच या फिर ब्रिज। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ब्रिज। जब आप दो या दो से अधिक लाइंस को आपस में जोड़ना चाहते हैं जो कि सेम प्रोटोकॉल्स पे रन कर रहे हैं, देन हम ब्रिज का इस्तेमाल करते हैं। अगर वो अलग अलग प्रोटोकॉल्स पे काम कर रहे हैं देन वहां पे गेटवे का इस्तेमाल किया जाता है। और अगर हम रिपीटर की बात करें तो इसको रिंग टोपोलॉजी में इस्तेमाल किया जाता है। रिपीटर्स का काम होता है जो वीक हो रहे सिग्नल्स होते हैं उसी टाइप के सिग्नल्स को रीजनरेट करके आगे की लाइन पे फॉरवर्ड करना। और हब और स्विच का इस्तेमाल किया जाता है स्टार टोपोलॉजी में। तो यहां से भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, याद कर लीजिए क्योंकि काफी सारे क्वेश्चंस यहां से पूछे जा चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दो लैन सेगमेंट्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए, जोड़ने के लिए ब्रिज का इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पोर्टेबल कंप्यूटर नहीं है? नोटबुक, मिनी, माइक्रो या फिर लैपटॉप। तो पोर्टेबल वो कंप्यूटर्स होते हैं जिनको आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मिनी कंप्यूटर ऐसे कंप्यूटर्स होते हैं जो कि पोर्टेबल नहीं होते हैं। इनका जो साइज होता है वो माइक्रो कंप्यूटर से ज्यादा होता है। अगर हम नोटबुक की बात करें या लैपटॉप की बात करें तो ये सभी माइक्रो कंप्यूटर की कैटेगरी में आते हैं। और अगला क्वेश्चन है, आईसीटी का उपयोग गवर्नमेंट सूचना आदान प्रदान के लिए करती है। तो यहां से एक और क्वेश्चन बन सकता है कि जैसे कि आईसीटी का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो आईसीटी का फुल फॉर्म होता है इंफॉर्मेशन इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो इसका इस्तेमाल किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा जो इंफॉर्मेशन होती हैं वो एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए या प्राप्त करने के लिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू।
और अगला क्वेश्चन जो कि काफी सिंपल है, लेकिन अगर आप इसे लॉजिकली अच्छी तरीके से रीड करेंगे तभी आपको समझ में आएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे सेल एड्रेस दिया गया है A one comma A two comma A three comma A four comma A five में A one equal fifteen, A two equal eighty five, A three equal B और A four equal E and A five equal I है, तो count A one colon A five का मान क्या होगा? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे काउंट फंक्शन क्या करता है, सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करता है। तो ए वन में एक न्यूमेरिक वैल्यू है, ए टू में न्यूमेरिक वैल्यू है और ए थ्री में न्यूमेरिक वैल्यू नहीं है। ए फोर में भी न्यूमेरिक वैल्यू नहीं, ए फाइव में भी न्यूमेरिक वैल्यू नहीं है, मींस यहाँ पे कैरेक्टर्स हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टू, क्योंकि काउंट फंक्शन क्या करता है, सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यूज को काउंट करता है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में एक साथ सभी रो को हाइड कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम इसको प्रैक्टिकल के साथ बताते हैं किस तरह से आप सभी रो को हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको कर देते हैं डिलीट। अब देखिए पूरी की पूरी अगर सीट हमें सेलेक्ट करनी है, देन हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देखिए नेम बॉक्स के जस्ट नीचे एक बॉक्स रहता है जो कि खाली है। इस पे अगर हम क्लिक करते हैं तो पूरी की पूरी सीट सेलेक्ट हो जाएगी, सारे कॉलम सारी रो एक साथ आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो जब हमें रो या कॉलम को हाइड करना होता है तो उससे पहले हमें सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है फॉर्मेट पे। फॉर्मेट पे आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए रो का ऑप्शन दिया है, यहाँ पे आप हाइड का ऑप्शन देख सकते हैं। हाइड पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक साथ सारी रो को हाइड किया जा सकता है। तो आई होप समझ में आ चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। आप लिब्रे ऑफिस कैल्क में एक साथ सभी रो को हाइड कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, फेसबुक के द्वारा शुरू की गई वीडियो शेयरिंग सेवा क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फेसबुक वॉच। अब यहां से आने वाले दिनों में एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फेसबुक के द्वारा वीडियो शेयरिंग सेवा की शुरुआत कब की गई, तो 2017, और उसका नाम क्या है, फेसबुक वॉच। और अगला क्वेश्चन है, पहला माइक्रो कंप्यूटर कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑल्ट एयर 8800 नाम का जो कंप्यूटर है वो वर्ल्ड का सबसे पहला माइक्रो कंप्यूटर है और इसको 1974 में जारी किया गया था, लॉन्च किया गया था। तो यहां से ईयर भी पूछा जा सकता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, किस कार्ड के लिए अग्रिम भुगतान करना पड़ता है? Smart card, gold card, debit card या फिर क्रेडिट कार्ड? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो वॉइस क्वालिटी में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि अभी भी मेरा थोड़ा सा गला खराब है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्मार्ट कार्ड। अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हैं और आप मेट्रो ट्रेन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको पता होगा स्मार्ट कार्ड कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो स्मार्ट कार्ड के लिए आपको अग्रिम भुगतान या प्री पेमेंट करना होता है, जिसका इस्तेमाल आप मेट्रो में करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए।
और अगला क्वेश्चन है, यूपीआई से पैसे ट्रांसफर करते समय आधार नंबर की आवश्यकता पड़ती है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। अगर आप यूपीआई के माध्यम से ट्रांजैक्शंस करते हैं तो आपको यूपीआई आईडी की जरूरत पड़ेगी, बैंक अकाउंट नंबर की जरूरत पड़ सकती है। अगर आप एनईएफटी के माध्यम से यूपीआई का इस्तेमाल करते हुए फंड ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आपके पास अकाउंट नंबर होना चाहिए और एनईएफटी कोड होना चाहिए। और अगला क्वेश्चन है, ईमेल में हस्ताक्षर किस तरफ होता है? तो इसको भी आप समझ लीजिए, ईमेल में सिग्नेचर कहाँ पे होता है। तो कई बार जब आप किसी इंस्टीट्यूशन या कंपनी से कोई मेल रिसीव करते हैं तो आपने नीचे देखा होगा यहाँ पे उसका नाम, वेबसाइट, ईमेल, कॉन्टैक्ट, इस तरह की डिटेल्स रहती हैं और यहाँ पे आपको पता चलेगा किसके द्वारा मेल भेजा गया। और यहाँ पे सब्जेक्ट लाइन होती है, इसके जस्ट नीचे बॉडी सेक्शन होता है जहाँ पे पूरा ईमेल का कंटेंट लिखा जाता है, डिस्क्राइब किया जाता है। तो यहाँ पे सिग्नेचर कहाँ पे होता है? बॉटम पे लेफ्ट हैंड साइड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बॉटम लेफ्ट पे सिग्नेचर ऑप्शन या विकल्प होता है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में अधिकतम कितनी सीट हो सकती हैं? तो इससे पहले भी एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है जिसमें ऑप्शंस होते थे टेन थाउजेंड मैक्सिमम सीट्स आप बना सकते हैं। लेकिन अगर हम लिब्रे ऑफिस 3.2 या इसके बाद वाले जितने भी लिब्रे ऑफिस के वर्जन्स आए हैं उसमें लिब्रे ऑफिस कैल्क में अधिकतम सीट की जो संख्या है वो है थर्टी टू थाउजेंड। इसको याद कर लीजिए, अपडेटेड क्वेश्चन पूछा गया इस बार ट्रिपल सी एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, थर्टी टू थाउजेंड सीट्स आप बना सकते हैं लिब्रे ऑफिस कैल्क में। और अगला क्वेश्चन है, एक बार कॉपी या कट किए गए वर्ड को कितनी बार पेस्ट किया जा सकता है? तो आज जो भी हम क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह अक्टूबर के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए। बहुत से लोगों ने हमें क्वेश्चंस भेजे हैं, सभी के क्वेश्चंस आज हम इस क्लास में डिस्कस नहीं कर पा रहे हैं। आने वाले दिनों में आप सभी के द्वारा भेजे गए सभी क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे क्योंकि सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। आज कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस हम इस क्लास में डिस्कस कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जब तक कोई दूसरा वर्ड कॉपी या कट नहीं करते हैं तब तक आप उसे कितनी भी बार पेस्ट कर सकते हैं। तो क्वेश्चन में कुछ इस तरह का एक ऑप्शन दिया रहा होगा जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, पहला एंटीवायरस कौन सा था? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां से आगे भी कई अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो द रिपर सबसे पहला एंटीवायरस था। अब यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे पहले एंटीवायरस को किसने विकसित किया? तो रे टॉमलिंसन ने सबसे पहला एंटीवायरस एप्लीकेशन डेवलप किया था, जिनको आप जानते होंगे, इन्होंने सबसे पहला ईमेल भी भेजा था। तो रे टॉमलिंसन एक ऐसे पर्सन है जिन्होंने सबसे पहला एंटीवायरस डेवलप किया और इन्होंने सबसे पहला ईमेल भी सेंड किया था।
तो यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे पहला वायरस कौन था जिसके लिए रीपर नाम का एंटीवायरस डेवलप किया गया? तो सबसे पहला जो वायरस था वो था क्रीपर। इसके बारे में भी इसी मंथ के ट्रिपल एग्जाम में पूछा जा चुका है कि पहला वायरस का नाम क्या था। तो क्रीपर नाम का एक सबसे पहला वायरस था जिसके लिए एंटीवायरस एप्लीकेशन रे टॉमलिंसन के द्वारा लिखा गया और उस एंटीवायरस एप्लीकेशन का नाम था रीपर। तो याद रखिए यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है एफ एस एफ, और इसका फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। एफ एस एफ का फुल फॉर्म होता है फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन की स्थापना किसने की? तो यहां से दो क्वेश्चन बनते हैं। एक तो पूछा जा सकता है जैसे कि इस क्वेश्चन में पूछा गया किसने की, तो रिचर्ड स्टलमैन ने की थी। और यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है किस ईयर की गई, तो 1985 में फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन की स्थापना रिचर्ड स्टलमैन के द्वारा की गई थी। और अगला क्वेश्चन है नेफ्ट के लिए नेट बैंकिंग जरूरी है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। नेफ्ट के लिए नेट बैंकिंग जरूरी नहीं है। अगर आप यूपीआई का इस्तेमाल करते हैं तो आप नेफ्ट के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं उसके थ्रू भी नेट नेफ्ट का, के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास नेट बैंकिंग यूपीआई कुछ भी नहीं है उसके बावजूद आप नेफ्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी को पेमेंट भेजने के लिए आपको जाना है सीधे बैंक में, वहाँ पे आप जिसको भी पेमेंट करना है आप वहाँ पे फॉर्म फिलअप कीजिए और नेफ्ट के माध्यम से आप उसके अकाउंट में पैसे भेज सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है हेडर में वर्तमान समय इंसर्ट कर सकते हैं, तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्या आप हेडर में करंट टाइम इंसर्ट कर सकते हैं? तो इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल के साथ हम देख लेते हैं। देखिए यहां से भी कई सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे हेडर या फुटर इंसर्ट करने का ऑप्शन किस मेन्यू में होता है, तो ये होता है इंसर्ट मेन्यू में। आप देखिए यहाँ पे राइटर मैंने ओपन किया, आप यहाँ से देख सकते हैं हेडर एंड फुटर का ऑप्शन आ रहा है। आपको जो भी इंसर्ट करना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी हमें क्या करना है, हेडर में करंट टाइम डालना है। अब ये कैसे डालेंगे वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पे हेडर एक्टिवेट हो चुका है। आप चाहें तो यहाँ पे पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो कोई टाइटल डाल सकते हैं, या डॉक्यूमेंट का नाम डाल सकते हैं, या फिर आप कुछ भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो ये हेडर में ऐड हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे टाइम डालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन रहता है इंसर्ट फील्ड। आप यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे पेज नंबर, पेज काउंट, जैसे हम पेज नंबर डालते हैं तो यहाँ पे पेज नंबर आ जाएगा। अगर आप पेज काउंट डालना चाहते हैं तो यहाँ पे पेज काउंट आ जाएगा, जैसे कि one of one, one of two इस तरीके से आएगा। और इसके बाद यहाँ पे अगर आप डेट डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको टाइम का भी ऑप्शन मिलता है, तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइम भी आ चुका है। तो आप करंट टाइम भी हेडर में डाल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू।
और अगला क्वेश्चन है, वार्म का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए इस क्वेश्चन में ऑप्शंस नहीं दिए, जिसने भी क्वेश्चन भेजे थे ऑप्शंस नहीं दिए, तो इसके में भी अलग अलग भी फुल फॉर्म हो सकते हैं। तो अगर ये कंप्यूटर से रिलेटेड पूछा गया है तो इसका फुल फॉर्म होता है राइट वंस रीड मेनी। जैसे कि सीडी होता है, जो सीडीआर आता है वो सीडीआर एक बार आप राइट कर सकते हैं और उसको मल्टीपल टाइम रीड कर सकते हैं, तो उसी के टर्म्स में बोला जाता है वार्म। वार्म का मतलब होता है राइट वंस और रीड मेनी। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में एक पेज पर अधिकतम कितने हैंडआउट प्रिंट कर सकते हैं? तो जब आप कोई स्लाइड प्रिंट करते हैं तो वहां पे हैंडआउट प्रिंट करने का भी ऑप्शन आता है। तो अगर हम एमएस ऑफिस की बात करें, वहां पे पावर पॉइंट में एक स्लाइड पे मैक्सिमम, एक पेज पे मैक्सिमम आप नाइन हैंडआउट प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन अगर हम लिब्रे ऑफिस इंप्रेस की बात करें तो एक पेज पे मैक्सिमम 32 हैंडआउट प्रिंट किए जा सकते हैं। हालांकि इतना ज़्यादा छोटा साइज हो जाएगा कि शायद आपको स्लाइड समझ में नहीं आएगी। जो स्टैंडर्ड साइज होता है मैक्सिमम आपको एक पेज पे नाइन स्लाइड्स को प्रिंट करना चाहिए। लेकिन अगर आप इम्प्रेस का इस्तेमाल करते हैं और आप कोई बड़ा पेज साइज इस्तेमाल कर लेते हैं तो आप वहाँ पे आपको मैक्सिमम जो एक पेज पे स्लाइड प्रिंट करने का ऑप्शन मिलता है वो होता है थर्टी टू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी थर्टी टू। और अगला क्वेश्चन है, सेकेंडरी मेमोरी वह मेमोरी होती है जिसमें हम बहुत कम कीमत पर अनलिमिटेड डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल है, देखते हैं आप में से कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे। सेकेंडरी मेमोरी वह मेमोरी होती है जिसमें हम बहुत कम कीमत पर अनलिमिटेड डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो देखिए सेकेंडरी मेमोरी सबसे चीपेस्ट या सबसे सस्ती मेमोरी होती है, लेकिन वहां पे भी जो मेमोरी स्पेस होता है वो लिमिटेड होता है, अनलिमिटेड किसी भी मेमोरी में मेमोरी स्पेस नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। अब कई लोग इसका राइट आंसर दिए होंगे ट्रू, लेकिन अगर आप इस वर्ड को अच्छी तरीके से समझेंगे तो आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर समझ पाएंगे। तो इस तरह के कुछ लॉजिकल क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको देखने में लगेगा कि बिल्कुल सही होगा, लेकिन वो होता है गलत। और अगला क्वेश्चन है, थ्री डी प्रिंटिंग को एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के रूप में भी जाना जाता है। तो बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। थ्री डी प्रिंटिंग को एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के नाम से भी जाना जाता है। और अगला क्वेश्चन है, मेल मर्ज करने के लिए कुल चरण शामिल हैं, मींस कितने स्टेप्स होते हैं। अगर आप मेल मर्ज करना चाहते हैं तो कितने स्टेप्स होते हैं, तो इसको भी आप एक बार देख लीजिए ताकि याद हो जाए। हम यहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनको प्रैक्टिकल के साथ एक्सप्लेन करने की जरूरत है, तो उनको हम प्रैक्टिकल के साथ बताते हैं। इससे क्या होता है कि आपको उस क्वेश्चन का राइट आंसर आपके दिमाग में बैठ जाता है, याद हो जाता है।
तो अगर आप मेल मर्ज की बात करें तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मेल मर्ज का ऑप्शन किस मेन्यू के अंदर होता है? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में आपको जाना है टूल्स में, यहाँ पे आप देखेंगे मेल मर्ज का एक ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ से मेल मर्ज सेटअप कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो अब आपको यहाँ पे एक अलग से विंडो मिलेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने स्टेप्स हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, पांच अलग अलग स्टेप्स होते हैं और इन सभी स्टेप्स को आप one by one mail merge setup करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फाइव। कितने चरण होते हैं? कुल फाइव, मीन्स पांच स्टेप्स होते हैं। और अगला क्वेश्चन है, ईथरनेट किस नेटवर्क के लिए उपयोग किया जाता है? तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A LAN, local area network के लिए ईथरनेट का इस्तेमाल किया जाता है या फिर ईथरनेट नेटवर्क का उपयोग किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस के किस मेन्यू में नया विंडो विकल्प मौजूद है? लिब्रे ऑफिस के किस मेन्यू में नया विंडो विकल्प मौजूद है? फाइल, इंसर्ट, टूल्स या फिर विंडोज। तो इसको भी आप देख लीजिए। जैसे कि हम यहाँ पे राइटर ओपन करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे नया विंडो अगर आप बनाना चाहते हैं, ओपन करना चाहते हैं तो विंडोज के अंदर न्यू विंडो ऑप्शन मिलता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विंडो। और अगला क्वेश्चन है, किसी ऑब्जेक्ट में आकार बदलने के लिए कितने डॉट्स होते हैं? अब इसको भी आप पहले समझ लीजिए, आकार बदलने के लिए कितने डॉट होते हैं, क्या होता है। जैसे आप कोई ऑब्जेक्ट इंसर्ट करते हैं, कोई इमेज इंसर्ट करते हैं किसी भी पेज पे, तो आपने देखा होगा जब हम उस इमेज को इंसर्ट कर देते हैं तो वहाँ पे कुछ इस तरह से डॉट्स रहते हैं, जो कि यहाँ पे आपको चारों कॉर्नर कॉर्नर पे मिल जाएंगे। यहाँ पे एक डॉट रहता है, यहाँ पे रहता है, यहाँ पे रहता है और यहाँ पे रहता है। तो आप इनको रिसाइज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को रिसाइज करने के लिए आप इसका इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप इसको काउंट करेंगे तो टोटल कितने डॉट्स हैं, एट। ये क्वेश्चन इससे पहले भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एट। किसी ऑब्जेक्ट में आकार बदलने के लिए या रिसाइज करने के लिए टोटल एट डॉट होते हैं, जहां से आप उसका साइज चेंज कर सकते हैं। इस बार ट्रिपल सी एग्जाम में काउंट फंक्शन बहुत बार पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पे एक बार फिर से उसी तरह का क्वेश्चन पूछा गया है, बस इसमें वैल्यूज को चेंज किया गया है। तो यहाँ पे देखिए five zero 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 five दिया गया है। यदि cell A one, A two, A three, A four और ए फाइव में मान यहाँ पे देखिए फाइव जीरो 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 और फाइव है, तो ए सिक्स में सेल गणना फंक्शन मींस काउंट फंक्शन का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो इसका मान क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे सभी ये न्यूमेरिक वैल्यूज हैं। अगर आप इन वैल्यूज को देखेंगे फाइव जीरो भी एक न्यूमेरिक वैल्यू है, जीरो फिर यहाँ पे अगेन फिर जीरो और उसके बाद फाइव है। तो यहाँ पे क्या है, टोटल फाइव वैल्यूज हैं जो कि सारी की सारी वैल्यूज न्यूमेरिक में है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फाइव। तो इसको भी हम एक बार आपको प्रैक्टिकल के साथ दिखा देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए।
तो इसको हम एक बार फिर से अनहाइड करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे हाइड कर दिया था, इस बार हम रो में जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सारी रो हमारी शो हो चुकी हैं। अब हमें ए वन के अंदर क्या करना है, फाइव डालना है, फिर यहाँ पे जीरो, तीन बार हमें यहाँ पे जीरो पुट करना है, तो तीन बार हम यहाँ पे जीरो पुट कर देते हैं। और इसके बाद ए फाइव में दिया गया फाइव। आप एक बार फिर से क्वेश्चन देख लीजिए ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। यहाँ पे देखिए ए वन से ए फाइव तक की वैल्यूज हैं और यहाँ पे फाइव से स्टार्ट है और इसके बाद लास्ट में भी फाइव है। इसके बाद ए सिक्स में हमें रिजल्ट चाहिए, यहाँ पे हमें अप्लाई करना है ये फंक्शन, तो इसको भी हम अप्लाई करेंगे ए सिक्स में। ए सिक्स क्या है यहाँ पे, अभी कौन सी सेल है ये कैसे पहचानेंगे, जैसे आप किसी भी सेल पे क्लिक करते हैं यहाँ पे एक नेम बॉक्स होता है, उसमें उसका एड्रेस आ जाता है। तो अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कॉर्नर में क्या आ रहा है ए सिक्स। तो अब हम यहाँ पे काउंट फंक्शन टाइप करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या टाइप करना है, इक्वल, फिर यहाँ पे लिखेंगे काउंट। तो यहाँ पे मैंने काउंट फंक्शन टाइप कर दिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस रेंज को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए ए वन कॉलन ए फाइव लिख के आ रहा है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इंटर की हिट करनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या आ रहा है फाइव। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फाइव। और अगला क्वेश्चन है, किसे चेक कार्ड कहा जाता है? ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। Debit card, credit card, debit and credit both, या फिर नन ऑफ दीज। थोड़ी सी वॉइस क्वालिटी में प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि अभी भी मेरा गला काफ़ी ख़राब है। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, डेबिट कार्ड को चेक कार्ड के नाम से भी जाना जाता है। जैसे आप अपने बैंक अकाउंट से चेक किसी को देते हैं पेमेंट करने के लिए, उसी तरह से आप अपने बैंक अकाउंट से पेमेंट करने के लिए डेबिट कार्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे चेक कार्ड को हम डेबिट कार्ड के नाम से भी जानते हैं या फिर डेबिट कार्ड को चेक कार्ड के नाम से भी जाना जाता है। और अगला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर में इंस्ट्रक्शंस और प्रोग्राम होते हैं, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, इंस्ट्रक्शंस या फिर ए तथा बी दोनों। तो अगर हम सॉफ्टवेयर की बात करें तो ये क्या होता है, कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स या फिर कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शंस। तो यहाँ पे क्या आएगा, सॉफ्टवेयर। अब आप इस पूरी लाइन को रीड कीजिए और यहाँ पे सॉफ्टवेयर पुटअप कर दीजिए, तो क्या होगा, एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में इंस्ट्रक्शंस और प्रोग्राम्स होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और अगला क्वेश्चन है, डेटा को संसाधित करते समय मींस प्रोसेस करते समय डेटा कहाँ स्टोर रहता है, संग्रहित किया जाता है? मुख्य मेमोरी मींस मेन मेमोरी, सहायक मेमोरी जिसको हम सेकेंडरी मेमोरी या फिर ऑक्सिलरी मेमोरी के नाम से जानते हैं, या फिर हार्ड डिस्क में होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जिस टाइम पे डेटा की प्रोसेसिंग होती है वो हमेशा मुख्य मेमोरी मींस रैम के अंदर होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मुख्य मेमोरी, जिसको हम मेन मेमोरी के नाम से जानते हैं। और अगला क्वेश्चन है, एक उपभोक्ता दूसरे उपभोक्ता को कुछ बेचता है तो क्या कहलाता है?
तो एक कंज्यूमर अगर कोई प्रोडक्ट दूसरे कंज्यूमर के साथ बेचता है तो वो होता है सी टू सी। तो आप इसको भी याद कर लीजिए, कई बार सी टू सी का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो कंज्यूमर टू कंज्यूमर या फिर इसको कस्टमर टू कस्टमर भी बोला जाता है। और अगला क्वेश्चन जो कि आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, क्लियर डायरेक्ट फॉर्मेटिंग की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस एम। तो ये क्वेश्चन थे सात, आठ, नौ और दस अक्टूबर और ग्यारह अक्टूबर के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन थे। हालांकि मुझे बहुत सारे क्वेश्चन अलग-अलग लोगों ने भेजे हैं, सभी के क्वेश्चन आज हम डिस्कस नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि पिछले कई दिनों से हमारी थोड़ी सी हेल्थ प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से हम क्लास को कंटिन्यू नहीं कर पा रहे थे। लास्ट जो मैंने वीडियो अपलोड किया था वो सिक्स अक्टूबर का पेपर सोल्यूशन अपलोड किया था। उसके बाद आज हम यहाँ पे एक नया क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और जो लोग नवंबर या दिसंबर ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी करने वाले हैं, जल्दी हम उन सभी के लिए अलग से क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं। और जिनका भी नवंबर या दिसंबर में ट्रिपल सी एग्जाम है उन सभी के लिए मेरी तरफ से एक छोटा सा सजेशन है, आपको सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट करना चाहिए, उसके बाद आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। अगर आप एक बार में ट्रिपल सी के एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट कीजिए। पूरा कंप्लीट न्यू सिलेबस हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। Triple C new syllabus complete course नाम की एक प्लेलिस्ट है जहां से आपको 57 वीडियोस में पूरा सिलेबस फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, जिसको आप घर बैठे आराम से तैयार कर सकते हैं। और इसके बाद आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस करने के लिए आप जितने भी ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस हैं आप उसे देखते रहिए, प्लस आप हमारी वेबसाइट GyanXp डॉट कॉम से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आज की इस क्लास में काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आने वाले दिनों में अगर आप ट्रिपल सी के साथ साथ ओ लेवल की भी तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओ लेवल की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें से ओ लेवल न्यू सिलेबस में एक सब्जेक्ट हमने पूरा अपलोड कर दिया है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगा। M three R five Python programming जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है, जिसकी सीरीज को हमने सबसे पहले कंप्लीट कर दिया है। तो जो लोग ओ लेवल कर रहे हैं और नए सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो आप लोग यहाँ से हमारे चैनल के माध्यम से ओ लेवल की भी पूरी तैयारी कर सकते हैं। और आने वाले दिनों में जो बचे हुए सब्जेक्ट्स हैं ओ लेवल के, उनकी भी सीरीज स्टार्ट होगी और सभी सब्जेक्ट्स की कंप्लीट वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलने वाले हैं। तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आज की क्लास कैसी लगी और क्लास अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.